इस वीडियो में हम कुछ वैदर से रिलेटिड वोकेबलरी और संटेंसिस दिखेंगे वैदर से रिलेटिड संटेंसिस और उनके मीनिंग इस पहले है टू बकेट डाउन इसका मीनिंग है टू रेन वैरी हैविली यनके बहुत तेज बारिश इसका संटेंस है शी थाट अबाउट वाकिंग टू दा डाक्टर बट दा रेन वास दिल बकेट डाउन उसने डाक्टर के पास जाने के बारे में सोचा लेकिन अबी तक बहुत तेज बारिश हो रही थी रेन चेक यूस तो सम तो टेल साम वन दैट यू कांट असेप्ट इंविटेशन यह इडियम जो है जो इसके लिए यूज रहता है अगर किसी को किसी इंविटेशन वगएरा से इंकार करना हो यह से इसका संटेंस है मुझे आज रात की पार्टी से रुखना पड़ेगा या मना करना पड़ेगा क्योंके मेरे पास पहले से ही दूसरे प्लैन्स है इसका तीसरा संटेंस है इसका मीनिंग है तू बी क्रेक्ट यानके बिल्कुल कोई ठीक होने के बारे में यह संटेंस है जो अगर कोई बिल्कुल ठीक है तो उसके लिए यह संटेंस यह इडियम यूज होता है इसका संटेंस है वो मीटिंग के पारे में बिल्कुल ठीक थे या उनके meeting के बारे में points बिल्कुल ठीक थे It's raining cats and dogs इसका meaning rain heavily यानके बहुत तेज बारिश का होना sentence है इसका They will have to cancel the football match उन्हें football match cancel करना पड़ेगा It's raining cats and dogs के बहुत तेज या मुस्लादार बारिश हो रही है मुस्लादार बारिश होने की वज़ा से उन्हें किरकट मैच फुटबाल मैच कैंसल करना पड़ेगा